दोस्तों, आज की वीडियो में हम रिपेयर करने वाले हैं गोदरेज फाइव स्टार का पीसीबी। इसके अंदर जो प्रॉब्लम है, इसके अंदर है कि कभी कभी तो इसका compresser जो है वो चल जाता है आराम से, और कभी कभी इसके अंदर जो है compresser झटके लेकर चलता है और उसके बाद जो है वो बंद हो जाता है। थर्टी थ्री टाइम इसके अंदर ब्लिंकिंग आ रही है और l3 का Error जो है इंडोर में आता है कम से कम पंद्रह बीस मिनट के बाद। तो आज की वीडियो में हम इसके रिपेयर करने वाले हैं step by step. हमारा जो Error है वो A P M, I P M से रिलेटेड जो है Error है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर जो है वो प्रॉब्लम क्या आ रही है। तो इंडोर हमने इसके साथ में कनेक्ट करके रखा है। तो मैं जो इसे स्टैंड बाय से इसे रिलीज़ करता हूँ और देखते हैं कि इसके अंदर हमारी क्या प्रॉब्लम है। लास्ट वाली वीडियो के अंदर भी हमने जो है एक मैं जो है compresser हमारा चल गया, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा झटके मार रहा है, आपको सुनाई दे रहा होगा। और अब ये बंद हो गया। अब इसके अंदर आएगा Error, और ये हमारा Error जो है ये थर्टी थ्री टाइम का Error है। तो हम इसे बंद कर देते हैं और इसे जो है वो रिपेयर करते हैं step by step. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस Error का जो मतलब है यानी कि या तो हमारी जो ड्राइव है एमसीयू से छः सिग्नल जो आते हैं इस आईजीबीटी को ड्राइव करने के लिए वो प्रॉपर नहीं आ रहे हैं। जहाँ हो सकता है वो सिग्नल हमारे एकदम सही हो, हमारा कोई आईजीबीटी ख़राब हो जो प्रॉपर स्विचिंग नहीं कर रहा है। तो जहाँ हो सकता है कि हमारे आईजीबीटी कोई भी शॉर्ट ना हो, बिल्कुल सही हो, लेकिन इसका जो गेट डिस्चार्ज सर्किट है वो भी अगर ख़राब होगा तो भी आईजीबीटी हमारा डिस्चार्ज नहीं होगा, तब भी हमारे पास सेम प्रॉब्लम आएगी। तो सबसे पहले जो है हम इस यू वी डब्ल्यू को टेस्ट करेंगे। मल्टीमीटर को जो है वो आपको कर लेना है डायोड मोड के ऊपर, यानी कि कंटिन्यूटी मोड के ऊपर। और सबसे पहले जो है वो हमें छः आई जी बी टी जो है वो चेक करना है। तो सबसे पहले हम लो साइड के आई जी बी टी चेक करेंगे। इस पर हमें जो है वो एक जैसी रीडिंग मिलनी चाहिए। चार सौ सत्ताईस, चार सौ सत्ताईस और चार सौ सत्ताईस। अब हम चेक करेंगे हाई साइड के, तो ये भी सही है।
ये भी सही है और ये भी सही है। यानी हमारे छः आई जी बी टी तो हैं, वो बिल्कुल सही है। इसके बाद बारी आती है हमारे इस गेट डिस्चार्ज सर्किट की। तो आपको जो है एक एक करके ये सारी रजिस्टर और डायोड वो चेक करने वाले। तो हम जो है सबसे पहले वो चेक करेंगे हमारी, हमने जो सबसे पहले हमारे छः सिग्नल चेक करने हैं, क्योंकि सिग्नल तो जो है वो हमारे आ रहे हैं और क्योंकि compresser भी हमारा चल रहा है लेकिन झटके लेकर चल रहा है। तो इस आईसी की जो सबसे पहली पिन है, मैंने कई वीडियो में बता दिया है। सब पहले भी हमारे पास सेम यही एरर आया था, लेकिन उसके अंदर हमारा ये डिस्चार्ज सर्किट था वो ख़राब था, और अब जो हमारे पास है वो फिर से वही प्रॉब्लम आई है। तो इसके अंदर हम देखेंगे कि क्या ख़राब निकलता है। तो वीडियो को पूरा देखिए, step by step देखिए। इस पीसीबी के ऊपर कम से कम मैंने 25 वीडियो जो है वो बना दी हैं। आप चैनल पे जाइए, लोगों को क्लिक करके playlist के अंदर free inverter PCB repair का कोर्स का जो है वो playlist बना हुआ है, उसके अंदर सारी वीडियो है इस पीसीबी का रिलेटेड। तो वहाँ पर जो है आप सारी वीडियो एक एक करके देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे छः सिग्नल जो है, इसकी फर्स्ट पिन जो है वो हमारी वीसीसी है पंद्रह वोल्ट की, उसको छोड़ के उसकी बाद वाली जो हमारी छः पिन है वहाँ पर हमें सेम रीडिंग मिलनी चाहिए। तो ये हो गई हमारी पहली हाई की, और ये दूसरी, ये भी ठीक है, और ये तीसरी, तो ये रीडिंग हमारी सही नहीं है। चलिए आगे चेक करते हैं। ये होगी हमारी चार नंबर लो की पहली, और ये लो की दूसरी, और ये हमारी होगी लो की तीसरी। तो यहाँ पर हमारी जो रीडिंग थी वो कुछ है ही नहीं थी यहाँ। अब जहाँ तो हमारा एक सिग्नल शॉर्ट हो गया है, और ये शॉर्टिंग आईसी की तरफ से है या एमसीयू की तरफ से है वो हमें चेक करना है। तो मैं जो है आपको पहले थोड़ा सा डायग्राम के हिसाब से ये समझाऊंगा कि ये सर्किट यहाँ पे कैसे बना हो। तो मैंने जो एक सिग्नल का सर्किट यहाँ पे बनाया है, तो अगर आप देखेंगे ये हमारा एमसीयू है। एमसीयू से हमारी ये एक रजिस्टर लगी है ज़ीरो ओम की, और उसके बाद लगी है ये फिफ्टी वन ओम की छः सिग्नल रजिस्टर होती है छः सिग्नल के लिए जो सेम होती हैं, और एक रजिस्टर हमारी लगी होती है five point one kilo ohm की ग्राउंड से। तो हमें जो है वो इन तीनों रजिस्टरों को है वो चेक करना है सबसे पहले। तो उन रजिस्टरों को चेक करने के लिए हम जो है मल्टीमीटर को करेंगे रजिस्टर मोड पे। एक हम जो हमारा ग्राउंड यहाँ पे है तो हमें यहाँ भी रख लेते हैं। आपको आसान तरीका बताता हूँ। तो आप ये जो हम रजिस्टर चेक कर रहे हैं, ये हमारी ये 5.1 किलो ओम की जो ग्राउंड से लगी हुई, ये सर्किट में होने के कारण इसकी जो वैल्यू है वो तीन किलो का ओम बता रही। तो हम दूसरी पे चेक करेंगे तो ये भी सही है।
तो ये तीन नंबर यहाँ हमारी रीडिंग ख़राब थी तो लेकिन हमारी रजिस्टर जो है वो बिल्कुल सही है, ये भी सही हो गई। उसके बाद ये भी सही है हमारी, उसके बाद ये पाँच नंबर और उसके बाद ये छः नंबर। तो रजिस्टर तो है वो हमारी बिल्कुल सही है। तो हम एक काम और कर सकते हैं, एमसीयू की तरफ से जो हमारी रजिस्टर आती है उन पे सबसे पहले सिग्नल पे हम चेक कर लेंगे कि हमारी डायोड मोड के ऊपर करके कि हमारी रीडिंग कितनी है। ये फिफ्टी वन ओम की भी रजिस्टर के ऊपर मैं लगा रहा हूँ, जो आपको अभी डायग्राम पे मैंने बताया। तो इस पर आप देखेंगे तो सिक्स एट्टी टू और ये दूसरे नंबर के सिग्नल है सिक्स एट्टी थ्री, ये भी सही है। और ये हमारी तीसरे नंबर पे है जहाँ पर हमारी रीडिंग ख़राब, तो यहाँ पर भी हमारी जो रीडिंग है वो सही नहीं। तो यानी कि हम हमारी जो ग्राउंड से रजिस्टर है वो तो हमारी बिल्कुल सही है, लेकिन हम जो ये फिफ्टी ओम वाली रजिस्टर है इसे भी चेक करेंगे। तो अगर आप देखेंगे तो रजिस्टर जो है वो बिल्कुल सही है हमारी, तो यानी यहाँ पर तो हमारी प्रॉब्लम है नहीं। और उसके बाद तो हमारी ये ज़ीरो ओम की रजिस्टर है, तो अगर आप देखेंगे शायद ये सही से नहीं लगा है, तो ये रजिस्टर हमारी वन किलो ओम बता रही है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और इसके साथ वाली एक रजिस्टर और लगी है इसके आगे, हम उसको चेक करेंगे कि वो क्या बता रही है। तो यहाँ पर आप देखेंगे रीडिंग कुछ अलग है और हमारी जो रजिस्टर है वो ये वाली है दूसरे नंबर पे। तो इस रजिस्टर के ऊपर अगर हम चेक करेंगे तो, तो ये रजिस्टर हमारी बता रही है वन किलो, इसकी वजह से यहाँ पर हमारी जो रीडिंग थी वो सही नहीं आ रही। तो आपको क्या करना है, आपको ये फिफ्टी ओम वाली रजिस्टर और ये ज़ीरो ओम वाली रजिस्टर जो है इसे चेंज करना है। उसके बाद हम चेक करेंगे हमारी रीडिंग अगर सही हुई तो ठीक है, नहीं तो फिर हमारा जो है इस आईसी की तरफ से भी हमारी शॉर्टेज हो सकती है और एमसीयू की तरफ से भी। तो सबसे पहले जो है मैं जो है इसे एक बार डी शोल्डरिंग करूँगा और उसके बाद हम एक बार फिर से रीडिंग चेक करेंगे। आपको कभी भी प्रॉब्लम आएगी तो आपको तो ये चेंज ही करनी है। मैं जो है इसे डी शोल्डरिंग करके दोबारा से शोल्डर करूँगा और चेक करता हूँ कि रीडिंग सही होती है तो हम इसको चला कर देख लेंगे, नहीं तो फिर हम इसे चेंज करेंगे। चेंज तो हमें इसे करना ही है, क्योंकि प्रॉब्लम अगर आप इसको ऐसे ही रीशोल्डरिंग करके दे देंगे तो ये दोबारा से प्रॉब्लम आपके साथ आने वाली है। तो रजिस्टर को तो मैंने यहाँ से रीशोल्डरिंग किया है, तो उसके बाद जो हम इसकी जो देखेंगे तो अगर आप देखेंगे तो इसकी रीडिंग वो सही बताने लगी, लेकिन आपको जो है ये चेंज करनी है। तो उसके बाद हम इसे करेंगे डायोड मोड के ऊपर और चेक करेंगे। यहाँ पे तीन नंबर पे हमारी जो पहले रीडिंग थी वो कुछ और थी, तो अभी हम रीडिंग देखेंगे तो कितनी हो गई, सात सौ बारह, और ये हो गई सात सौ बारह, ये सात सौ बारह। तो अभी हमारी रीडिंग बिल्कुल ओके हो गई है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इसे जो है पीसीबी को ऑन करता हूँ और चला के देखता हूँ। वैसे तो अब हमारी ये पीसीबी चाहिए सही चलनी चाहिए बिल्कुल। आपको जो है ये रजिस्टर चेंज करनी है, मैं इसको बाद में चेंज कर दूँगा। तो अभी हम जो है इसे सबसे पहले ऑन करके देखेंगे। तो स्टैंड वायर से इसे रिलीज़ करते हैं। रिले तो हमारी ऑन हो गई डीसी फ़ैन मोटर की, और हमारा compresser भी जो है अभी जो है बिल्कुल आराम से वो बिल्कुल ऑन हुआ है, उसने कोई भी झटका नहीं लिया है और बहुत ही आराम से हमारा compresser चल गया है। तो आप भी दोस्तों ऐसे ही बिल्कुल थ्योरी के साथ step by step किसी भी पीसीबी को आराम से रिपेयर कर सकते हैं। कोर्स जो है वो मैं आपको देने वाला हूँ, ताकि जो भाई कोर्स नहीं कर पा रहे या तो बहुत दूर है या उनका बजट बहुत कम है, तो बहुत ही कम पैसे के अंदर मैं जो है इस पीसीबी का कोर्स जो है वो रेडी कर रहा हूँ, ताकि कोई भी आदमी जो है हमारा स्टूडेंट, कोई भी भाई टेक्नीशियन अगर रिपेयर करना चाहता है, इस फील्ड में आना चाहता है, तो वो आराम से उस कोर्स को बाय भी कर सकता है और पीसीबी को आराम से सीख भी सकता है रिपेयर।